नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Roshan one double four one recipes में आपका स्वागत है। कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी का अक्सर लोग इस्तेमाल चटनी या सलाद में करते हैं, मगर आज हम फ्रेश हल्दी की सब्जी बनाएँगे जो बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए आप भी हमारे साथ ये रेसिपी सीख लीजिए। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर कच्ची हल्दी ली है, फ्रेश हल्दी। हल्दी को सबसे पहले वॉश कर लेना है। हल्दी को वॉश कर लिया है। अब हम हल्दी की छाल निकाल लेंगे। इस तरह से आसानी से छाल निकल जाएगी। इस तरह से सारी हल्दी की छाल निकाल कर रेडी कर लेंगे। हल्दी की छाल निकाल ली है। अब हम ग्रेटर की मदद से हल्दी को छीन लेंगे। इस तरह से सारी हल्दी को छीन लेंगे। सारी हल्दी हमने छीन ली है। अब हम सब्जी बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पर सब्जी हम तेल की जगह घर का देसी घी से सब्जी बनाएँगे। तो यहाँ पर हमने आधा कप जितना देसी घी पैन में ले लिया है। कम से कम तीन से चार चम्मच जितना घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। अब हम घी में हरी मिर्च, अदरक और लहसुन की पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छे से घी में सौटे कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें स्लो रखनी है। हमारी पेस्ट घी के साथ अच्छे से सौटे हो गई है। अच्छे से चलाते जाएँगे और महक भी आने लगी है। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज हमने दो नंग ली है। प्याज को चॉप करके लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक अच्छे से कुक कर लेना है और प्याज का जो नेचुरली पानी होता है वो पूरा एब्जॉर्ब होने देना है। हमारी प्याज ट्रांसपेरेंट हो गई है, पक भी गई है और कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें छीनी हुई हल्दी ऐड कर लेंगे। सारी हल्दी ऐड कर लेनी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम हल्दी को कंटिन्यू चलाते जाएँगे और दो मिनट तक स्लो फ्लेम पे पका लेंगे। हल्दी पैन के साथ चिपकने लगती है, इसलिए कंटिन्यू चला के पका लेना होगा। जब हल्दी ऐड किया था, पूरा घी एब्जॉर्ब हो चुका था। अब वापस घी रिलीज होना शुरू हो गया है। अब हम इसमें हरा लहसुन ऐड करेंगे। लहसुन की क्वांटिटी हमें ज़्यादा रखनी है, तीन चम्मच जितनी। अच्छे से मिला लेंगे। ये सब्जी बहुत ही हेल्दी होती है, ठंडी की सीजन में बनाकर खा सकते हो। अब हम यहाँ पर मटर ऐड करेंगे। मटर हमने कच्चे ही ऐड किए हैं, अच्छे से मिक्स करना है।
मटर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम स्लो रखेंगे और स्लो फ्लेम पे कवर करके तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। तीन से चार मिनट हो गई है। अब हम चेक कर लेंगे। मटर हल्के से कुक हो गए हैं। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को बारीक कट करके लेना है। यहाँ पर प्याज और टमाटर का नाप सेम रखना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर ऐड करने के बाद हमें इसमें नमक ऐड करना है। नमक टेस्ट के हिसाब से ऐड करना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि नमक के पानी से टमाटर हमारे अच्छे से गल जाए और मटर भी पक जाए। वापस कवर करके पाँच मिनट तक कुक होने देना है स्लो फ्लेम पे। पाँच मिनट हो गई है, टमाटर अच्छे से गल गए हैं और मटर भी कुक अच्छे से हो गए हैं। अब हम मसाले में एक चम्मच जितना सूखा लाल मिर्च ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हल्दी का सब्जी बना रहे हैं तो हल्दी तो बिल्कुल भी ऐड नहीं करनी है। अब हम यहाँ पर दही ऐड करेंगे। दही हम तीन चम्मच जितना ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो कलर बहुत अच्छा आ गया है, देखकर ही खाने का मन हो जाए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तीन मिनट तक कवर करके पकने देंगे। तीन मिनट हो गई है, आप देख सकते हो घी रिलीज होना शुरू हो गया है। ऊपर से हरा धनिया ऐड कर लेंगे। हमारी सब्जी बनकर रेडी हो गई है। गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। ये रेडी हो गई हमारी फ्रेश Haldi Ki Sabji. बिल्कुल ही महाराष्ट्र की खीमा पाव जैसे ही दिख रहा है। आप भी साथ में प्याज नींबू डाल के रोटियां पराठा के साथ मजे से खा सकते हो। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।